आज से शुरू हो रहा है बेंगलोर का लेग एंड बेंगलोर लेग का डे वन का दूसरा मुकाबला एक महाराष्ट्र डाबी का मुकाबला देखने को मिलेगा, जहां पे हमें पुनेरी पलटन एक तरफ दिखेगी एंड दूसरी तरफ यू मुंबा की टीम दिखेगी। एंड इस मुकाबले में दोनों टीम्स की क्या Starting 7 रहने वाली है, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स दोनों टीम्स को कंपेयर करेंगे। आइए इस मैच का डिटेल में प्रीव्यू करते हैं। मैच की इन्फो पे फटाफट नजर डाल लेते तो मैच नंबर 13 जो यहाँ पे puneri paltan vs u mumba के बीच में खेला जाएगा रात के 9 बजे श्री कंतीरवा इंडोर स्टेडियम बेंगलुरु में। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डाल लिया जाए तो आप देख सकते हो दोनों टीम्स 20 बार भिड़ चुकी है, जिसमें पुनेरी पलटन की टीम 8 बार जीती है, यू मुंबा की टीम 10 बार जीती है। दो बार जो मैच है वो यहाँ पे टाई हुआ है। लास्ट टाइम जब दोनों टीम्स भिड़ी थी तो यू मुंबा की टीम ने पुनेरी पलटन को 34-33 के स्कोर से हराया था PKL 9 में। दोनों टीम्स के Starting 7 पर नजर डाल लिया जाए तो पुनेरी पलटन के Starting 7 में देखने को मिल जाएंगे असलम इनामदार, पंकज मोहिते, मोहित गोयत, अभिनेश नटराजन, संकेत सावंत, गौरव खत्री एंड मोहम्मद रेजा सादलू देखने को मिल जाएंगे। वो यहाँ पे गौरव खत्री है, गौरव कुमार नहीं है, राइट कॉर्नर के डिफेंडर। एंड बात की जाए यू मुंबा की तो यू मुंबा के Starting 7 में देखने को मिल जाएंगे गुमान सिंह, आमिर मोहम्मद जाफर दनेश, प्रणय राणे, सुरेंद्र सिंह, महेंद्र सिंह, रिंकू शर्मा एंड गिरीश एरनाक देखने को मिल जाएंगे। तो ये यहाँ पे यू मुंबा की Starting 7 होने वाली है। दोनों टीम्स को कंपेयर करें इससे पहले मेरी आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिन्होंने भी अभी तक Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है आप फटाफट हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। मैच की कवरेज हो गए एंड पीकेएल के हर एक अपडेट यहाँ पे मैं सबसे पहले Telegram पे शेयर कर रहा हूँ। तो जिनको भी कबड्डी के अपडेट जानने हैं तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो, @sportsuniv7 search करना है, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे देने वाला हूँ। दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर कर लिया जाए, पुनेरी पलटन की बात की जाए तो हमें पुणे के स्क्वाड में रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे असलम इनामदार, पंकज मोहिते एंड मोहित गोयत। वहीं पे यू मुंबा की टीम में देखने को मिल जाएंगे गुमान सिंह, जाफर दनेश एंड प्रणय राणे। देखा जाए तो यहाँ पे दोनों टीम्स का रेडिंग लाइनअप बिल्कुल बराबरी का चल रहा है। तीनों ही रेडर्स दोनों टीम के बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। डिफेंस की बात की जाए तो कवर डुओ में हमें पुणे की टीम से अभिनेश नटराजन एंड संकेत सावंत देखने को मिल जाएंगे। यू मुंबा की टीम से हमें सुरिंदर सिंह एंड महेंद्र सिंह देखने को मिल जाएंगे। वही सेम बात है, दोनों टीम्स के जो कवर डुओ है वो हमें बिल्कुल बराबरी का देखने को मिल रहा है। कॉर्नर डुओ की बात की जाए तो हमें पुणे की टीम से गौरव खत्री एंड साधु देखने को मिल जाएंगे। यू मुंबा की टीम से रिंकू शर्मा एंड गिरीश एनाक देखने को मिल जाएंगे। इसमें दोनों टीम्स का बराबर नहीं है, पुणे का ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है, जहां पे जयपुर के अगेंस्ट सातलू ने 4 टैकल पॉइंट स्कोर किए थे एंड गौरव खत्री ने 2 टैकल पॉइंट स्कोर किया। तो पुणे की टीम डिफेंस में एंड साथ ही साथ रेटिंग में काफी अच्छी दिख रही है, यू मुंबा की टीम भी कम नहीं है। अब यहाँ पे बात करते हैं उन खिलाड़ियों के बारे में जिन पे सबकी नजरें रहने वाली है। पुनेरी पलटन से शुरू किया जाए तो मुझे लगता है कि मोहित गोयत पर सबकी नजरें रहेगी। मोहित गोयत ने आठ पॉइंट स्कोर किया था जयपुर पिंक पैंथर्स के अगेंस्ट, तो बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, तो मुझे लगता है कि इस मुकाबले में अच्छा खेल सकते हैं। यू मुंबा की टीम की बात की जाए तो यू मुंबा की टीम से आमिर मोहम्मद जाफर दनेश पे मुझे लगता है कि नजरें रहने वाली है। दो मैचेस खेल चुके अब तक PKL 10 में, जिसमें 22 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, तो ओवरऑल काफी अच्छा इनका गया है आ, दो मैच एंड इस मुकाबले में भी अच्छा खेल सकते हैं। अब यहाँ पे मेरी प्रेडिक्शन के बारे में बात कर लेते हैं, क्या मेरी प्रेडिक्शन रहने वाली है। मेरा पहला प्रेडिक्शन ये है कि आमिर मोहम्मद जाफर दनेश इस मुकाबले में सुपर टेन स्कोर करने वाले। दूसरे प्रेडिक्शन की बात की जाए तो मुझे लगता है कि ये मुकाबला बहुत ही क्लोज जाएगा, एक दो पॉइंट के मार्जिन से ही जो भी टीम मुकाबला जीतेगी इतना क्लोज जा सकता है, दो तीन पॉइंट्स तक जाएगा। एंड कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी, मुझे लगता है कि यू मुंबा की टीम मुकाबला जीतने वाली है। अब आपको क्या लगता है ये मुकाबला कौन सी टीम जीत सकती है? अगर आपको लगता है कि पुनेरी पलटन की टीम जीतेगी तो आप कमेंट सेक्शन में ऑरेंज हार्ट मेंशन कर सकते हो एंड अगर आपको लगता है कि यू मुंबा की टीम जीतेगी तो आप रेड हार्ट मेंशन कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए PKL Season 10 के टॉप रीडर्स का लिस्ट आपने नहीं देखा है अहमदाबाद लेग कंप्लीट होने के बाद, तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे PKL Season 10 का नया पॉइंट्स टेबल मैंने शो किया है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.